हेलो एबरिवान नॉलेज लाइबरी साइंस में आपका स्वागत है चैनल को लाइक शेयर सब्क्राइब करो और हमें प्रोमोट करो हमारा जो टार्गेट है 1000 अब अचीव नहीं हुआ है प्लीज उस अचीव होने में हमारी हेल्प कीजिए हम मैंने आपको नैशनल लाइबरी के बारे में बता दिया था तैपस ओफ लाइबरी के अंदर जो नैशनल लाइबरी थी उसके बारे में आपको बता चुक्यों राइट मैंने आपको नैशनल लाइबरी के बारे में बता दिया है आज हम पढ़ेंगे आज हम क्या चलिए हम स्टार्ट कर देते हैं आज का हमारा सेशन Academic Libraries Academic Libraries क्या होती है Academic Libraries क्या होती है चलिए हम पढ़ लेते है Academic Libraries Comprise क्या करती है? Comprise करती है मतलब इसके अंदर और भी libraries है राइट क्या का करती है? School Libraries College Libraries and University Libraries इन तीनो logarith dropdowns को मिला के academic libraries वनती है, ठीके, तो क्या हो गया academic libraries के? जो academic libraries के अंदर भी types हो गए, कितने types हो गए, three types के, ये library के types के combinations है, academic library, क्या क्या हो गए उसमें, School library, College libraries, अよ Ados çok ठीक है, performance of each of these types of libraries is important in promoting the objective of their parent organization to which they are attached, ठीक है, इनका कोई parent organization होता है, मतलब एक school है, एक library है, तो वो क्या करेगी, उस school, जो उसका parent body, मतलब जो school है, उसकी जो requirement है, उसको fulfill करेगी as a library, ठीक है, as a library वो क्या कर सकती है, उसके requirement को fulfill करने के लिए, तो को करेगी, ठीक है, तो स्टूडेंस की जो भी courses available है, उनको support करेगी, तो वहां पर जो भी जो बुक्स की रिक्वार्मेंट होती है वो फुलफिल करेगी स्कूल लाइबरी क्या करेगी जो भी कोर्सेस अवैलेबल है उस कॉलेज में उसको सपोर्ट करेगी जैसे की स्टूडेंस और टीचर्स हो उनको हेल्प की लिए ठीक है और यूनिवस्टि ल स्कूल लाइबरी क्या है जो भी कोर्सेस अवैलेबल है जाए वूं प्रोफेसर हो थो प्रोफेसर क्यूंत करेगी स्टू ये क्या ने haya सब्सक्रत लाइबरी क्या पर निच्षित्य Cup ले fel Ones के बाले में पढ़ लेते हैं, the librarians of the school library has the responsibility, किस के बास होते हैं, librarians के बास, of not only maintaining the library, but also getting involved in activities that would be complement and supplement classroom teaching, right, तो सिर्फ library को देखना नहीं होता, maintain कना नहीं होता, उन्हें और भी activities में involved होना होता है, right, classroom teaching हो गई, जिस तरह से ठीक है, story telling भी होता, it is necessary for him, for her or him to possess teaching skills, teaching skills होनी चाहिए, अगर आप school librarians हो, ठीक है, स्टोरी टेलिंग आ जाती है, book talks आ जाती है, demonstrating the life of birds, ठीक है, animal lives, ठीक है, animal throw, audio video, visual aids, जैसे की, जैसे बहुत सारे school libraries में क्या होता है, वो लोग, जैसे मालोग कोई animal है, उसके बारे में उन्हें बताना है, detail में, तो वो उसके बारे में एक video चालू कर देते हैं, ठीक है, जिसमें सारी information बताई जाती है, और उसमें क्या होता है, जो librarian होता है, वो बच्चों से उनको और अच्छे से explain कर सकता है, उनसे question पूछ सकता है, जिससे की, बहुत ही अच्छा environment क्रेट होता है, teaching का जिसमें बच्चे बहुत कुछ सीख पाते हैं, ठीक है, etc are some of the other desirable skills that a school librarian should possess, ठीक है, most of these activities call for imagination, both in design and presentation, एक तो imagination, मनलब presentation होना चाहिए, आपको बच्चों को imagine करने के लिए, मनलब उनकी imagination create हो, आप जो पढ़ा रहे हो, या आप को storytelling कर रहे हो, तो उनके दिमाग में वो image आनी चाहिए, imagination करेंगे वो, कि जो भी आप storytelling कर रहे हो, उसकी image अगर उनके आखों में बन रही है, तो मतलब आपका presentation बहुत ही अच्छा है, right, he, she should develop a participative approach with the teachers and play a supportive role in improving the performance of the school as well, as a whole, ठीक है, a school library should offer some of these services to its client, right, lending services देते हैं students को, ठीक है, information and reference services भी provide होती है, जैसे को information चाहिए हो, कि किसी भी regarding books को लेके, कुछ भी लेके reference services प्रवाइब होती है, कि कौन सी book कहाँ available है, कैसे मिलेगी, हाना, तो उस वो भी कर सकते है, guidance दी जाती है, advisory services भी provide होती है, preparation of reading, it's both an anticipatory and responsive basis, service on current event, current event के बारे में बताया जाता है, activities, responsibility, etc, क्या-क्या responsibility होनी चाहिए, बहुत साइच चीजें सिखाएंता है, other routine services, और भी other other services add कर सकते हैं, school libraries में, तो यह हो गया, school libraries के बारे में, next, देख लेते है, college libraries के बारे में, college education provides a completely different environment to the student, here the teachers will not be providing individual attention to the student, students have to depend more on her self-learning, ठीक है, उनको self-learning के बारे में, जादा से जादा depend रहना पड़ेगा कि वो कितना खुद से पर सकते हैं, ठीक है, यह school library से बहुत ही different environment होता है, ठीक है, next, देखते हैं, और क्या है, college library के बारे में, तो, therefore, college libraries plays important role in supplementing classroom teaching, in this section we shall briefly discuss the objective of functions, nature of the collection that needs to be built up and the service to be rendered to the different categories to user, the major function of a college library may be summed as under, giving the young minds, boys and girls, a wider and deeper understanding of different disciplines, तो, क्या क्या सर्विसेस, क्या क्या functions, जो college library होती है, वो दे सकती है, एक young mind को wider and deeper understanding of disciplines, जो subject होती है, जो disciplines होती है, जो courses होती है, उसके बारे में, एक wide knowledge provide करती है, preparing the students for the advanced studies in the various disciplines, advanced studies के लिए prepare करती है, preparing the girls and boys for shouldering higher responsibility in life, उनको provide करती है कि वो higher responsibility ले सके, ठीक है, providing adequate reading facility, adequate reading facilities provide करते हैं, ठीक है, introducing special material to faculty necessary for their research also, ठीक है, faculty को necessary research material provide करते हैं, जो teachers होते हैं, उनको lectures prepare करने पड़ते हैं, तो, वो library में जाके अपने lectures prepare करते हैं, ठीक है, तो, उसके लिए support available होना चाहिए, material available होना चाहिए, तो, उसका जो study material available libraries में किया जाता है, ठीक है, function into practice the college library need certain key component, क्या-क्या key component है, collection of books and other learning material, ठीक है, जो collection होता है, ठीक है, वो बहुत important होता है college library का, ठीक है, identification of the user community which comprise students, teachers and college management, ठीक है, उन्हें identify करना पड़ता है किसकी क्या requirement है, ठीक है, students, teachers और जो भी college में staff है, physical facilities like building furniture and other equipment, comfortability होनी चाहिए, building facilities होनी चाहिए, space होना चाहिए, furniture comfortable होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, तो यह सब चीजे भी देखी जाती है, यह सब चीजे भी provide की जाती है, ठीक है, professional staff for the library, जो staff होता है वो professional होना चाहिए, अपने काम को लेके, finance and budget, ठीक है, यह सब भी provide किया जाता है, the important service to be provided by the college library comprise the following textbook services, textbooks होती है, of course, textbooks होंगी, जो भी courses available है, college में उसकी books अगर college library में available नहीं होगी, तो फिर कहां होगी, right, तो वो चीज available करवाना बहुत जरी होते है, उसकी services होती है, lending and inter library loan services available होती है, reading room services, information and reference services, documentation services on a specific request, अगर जैसे कोई documentation हो गया, यह service किया होगी, कोई bibliography वगरा बनाने की services होगी, बालो कोई special है, जिसमें time लग रहा है, help चाहिए, कोई teacher है, जिसकी आपको help करनी है, कोई particular data को निकालने के लिए, उसमें इसको अस्जमाल के जाता है, डिस्पले ओफ current journals and new acquisition to the library, new acquisition and new arrivals के बारे बताया जाता है, current journals को display किया जाता है, ठीक है, assistance in the use of library, audio-visual services provide की जाते है, such as tapes, slide demonstration, ठीक है, और reprographic facilities दी जाती है, on liberal basis, ठीक है, reprographic services क्या है, basically photo state है, आप जिससे कुछ भी photocopy करवाना चाहते हो, तो आप कोई important, ज्यादा नहीं, only one chapter का requirement, देती है, आप किसी भी book से one chapter, photocopy करवा सकते हो, लाइबरी से, उसकी कुछ normal charges होते है, sometimes free भी होती है, but depends on, ये library, किस type की library है, ठीक है, next देखते है, university library क्या-क्या provide करती है, अपने users को, और वो कैसी होती है, तो an enduring metaphor for university library is that it is the heart of the university, जो university library वो क्या है, वो है heart, ये question बहुत बार आपको किसी भी MCQ paper में आ जाएगा, लाइबरी के, तो ये ज़रूर, memorize कर लीजे, अच्छे से, the objective and function of university library are derived from the function of a university, which are, कैसे drive हो रहा है, learning and teaching, इसमें क्या हो रहा है, जाएबरी के दोनों के, same goes to college library also, college library भी आपको same kind का material मिल जाएगा, जहाँपर टीची और लर्णी को दोनों को support किया जाएगा, उसमें रिसरच के लिए भी material को रखा जाता है, जैसे भिनतरिसर्च के लिए लिए भी director KACHCPR Co रसे 대해서 जसे लिए localizer को रखा जात जाता है, तो Learning and Teaching हो गया सब्सक्र कि दिवार ज़नेरेशन दुडिवोगी जिवरूछ जान भी बच्ची के लिए material disseminate and publication of research results ठीक है, dissemination होता है, conservation of knowledge and ideas, extension and services, extension and services provide की जाती है, ठीक है, और functions देख लेते हैं, functions, as started above the major functions of the university library are derived from the objective of the university, they comprise development of a collection in a wide range of subject, learning, teaching, research, publications, etcc, यह इसको developed किया जाता है, range, जो collection है, लाइबरी का उसको compatible बना रहे है, learning के लिए, teaching के लिए, research के लिए, publications के लिए, right, getting the stock of knowledge material organized and maintained for user, ठीक है, maintained for use, ठीक है, उसे maintained किया जाता है, organizing and providing a variety of library, documentation, information service, both responsive and anticipatory, ठीक है, organized किया जाता है, the user community of university library generally falls under the following categories, किस किस काटेगरी के user community होती है, student at different level of study in different subjects, teachers imparting instruction and guiding students at different levels and different subjects, research students working for MPhil and PhD, जैसे कि मैंने उपको बताया, कि यहां पर research के जो बच्चे होते होते हैं, यहां पर मैं अभी यह जो user, किस किस type की users हो सकते है, university library में उसका एक brief है, postdoctoral research scholar working on a specific project, professor and expert guiding research project and managing research activity in the university, जैसे ही research होती है, professors research करते हैं, ठीक है, उनके under, जैसे professor के under, लोग PhD करते हैं, research करते हैं, ठीक है, तो उसको undertake करने के लिए, यह जो सारे users, इस type के भी users होते हैं, university library में, members of various academic and executive bodies university, ठीक है, members हो सकते किसी भी academic bodies के, ठीक है, scholars in general who get special privilege of using the university library, जैसे किसी को भी special recommendation मिल गई, कि आप हमाई university library के इस्तमाल कर सकते हैं, और जैसे, जो भी university का staff हो गया, staff हो गया, वो लोग इस्तमाल कर सकते हैं, ठीक है, तो यह next देखते हैं, next क्या है collection, university library का collection कैसा होता है, building and organization, a major responsibility of university library is to build a sound collection of documentation, carefully geared to the academic needs of students, teachers and other researchers and the scholars engaged in the academic pursuit, ठीक है, तो इन सब को उन्हें carefully mind में रखना होता है, जिससे उनका collection है वो बहुत ही superb या बहुत ही well organized और बहुत ही perfectly documented होता है, students के लिए, teachers के लिए और researchers के लिए और जो भी scholars engaged होते हैं, what constitutes the best collection, the actual and potential needs of the user, have to be ascertained at appropriate intervals, user and use study techniques and methods developed, during the last three decades, we will provide some valid basis for the collection building, ठीक है, तो यह बहुत easy नहीं है, बहुत tough है, इस टाइप के collection को maintain करना है, यह फिर collect करना, तो इसके लिए बहुत सारे, क्या करते हैं, टेक्नीक होती हैं, बैथर्स होते हैं, जो की लाइबरी इस्तमाल करती हैं, इस्तमाल करते हैं, इस्तमाल करते हैं, इस्तमाल करते हैं, इस्तमाल करते हैं, In fact, a university is rated high or low by the quality of the collection its builds. तो इसी collection के according हम उसकी quality को rank दे सकते हैं कि वो कौन से high quality है ये low quality है. Budget, provision are limited factor in achieving a comprehensive and balanced collection. ये एक बहुत ही important problem बोल सकते हो ये limitations बोल सकते हो आपकी budget जो है वो हमेशा से ही crunch में रहता है. Another important factor in the proper management of university life we concern the proper housing of large stock of material. The materials should be properly classified and organized and located at right place of use so that they are easily accessible for anyone to use. तो इसको अच्छे से properly classified होना चाहिए जिससे कि जो user है वो से easily use कर पाया otherwise इतने बड़े collection को अगर धंग से organized or classified नहीं किया गया तो जो stock है उसकी जो collection है उसकी जो usability है वो खतम हो जाएगी. धंग से उसे use ही नहीं कर पाएगे कोई. तो नेक्स्स देख लेते हैं नहीं थे पूबलिक धफिसीकल स्टोरेज और फिलिंग अविल्लों टोकुमें बोथ प्रिंट्रेजी अन नण प्रिंट्रेंस मॉश्ट बिकनुसिव एडिकर्डुसी स इस बड़े उसे ले। नहीं उसे लेपूनिवर्यों प्रिंवर्टी ल इसमें बोला जा रहा है कि जो physical documents है जब फिसिकल डोक्यमेंट्स है जब वो प्रेंट हो या नॉन प्रेंट हो उसको यूस जो करते है में उसको यूस करने में इसको करने में पर प्रॉब्लम आती तो open source system को इस्तमाल किया है आज कि जो modern university library है टेकनोलीजी का इस्तमाल कर रही है और वो कोशिश कर रही है कि जितने भी जो उनके documents है या collections हो डिजिटाइज हो सकते है नेक्स देख लेते हैं services क्या provide कर रही है services the major success of university library depends on the range of the services it offers to its user the service ought to be planned keeping in the view the general demand for such service वो क्या करें जो भी अपनी services बनाते है वो अपने दिमाग में users को ध्यान में रखके बनाते है and the capability of the library in offering such service the primary concern should be initiate any service on user needs and interest service can be categorized क्या क्या services है वो देख लेते हैं lending information and reference service reading facilities right display and theoretical and current acquisitions next देखते हैं awareness services current contain क्या क्या awareness services होती है selective dissemination of information हो गई library and information in social perspective next देखते हैं condensation service condensation service क्या क्या है preparation of abstracts of specific topic digest service and review and preparation of the states of the art report other services में क्या क्या है document supply services है inter-based search services है special services है user education exhibition and special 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 display and other services के अंदर तो document supply and services आगे और special services के अंदर आगे user education exhibition special display and special lecture and workshops ठीक है यह सब इसके अंदर आगे next देख लेते हैं physical facilities क्या क्या है there is a no gain saying the fact that the proper facility in the form of planned building to use the library holds and serving them in a functional manner is a necessary which enhance the utility of the library in planning future library building the impact of computer and communication technology will have to be keep in view today most of the print materials are available commercially in micro and machine readable form making storage problem rather simple this aspects must be taken into the consideration when the space requirement are formulated space allocation must meet to the change information environment basically physical facilities जो है आजकल change हो रही है जैसे कि हम लोग technology के जितना करीब जा रहे है उतना computerization हो रहा है ठीक है ना university library होती है उसकी जो budget होती है वो कौन देता है उसकी university देती है उसकी parent body देती है financial allocation are based on the certain norms उसके certain norms होते है recommendation of the different commission on education ठीक है according to Raj committee according 20 percentage जो है वो university library को मिलना चाहिए budget जो भी budget located होता है university को ठीक है budget but this provision is not followed uniformly by all university जैसे कि मैं आपको बता है यह followed नहीं होता different yard stick are applied in different cases it may be mentioned here that the cost of the university library must be considered in the context of changing education and technology ठीक है तो यह आप बोल सकते है कि क्यूंकि cost के वज़े से cost नहीं है हम लोग और भी जादा technology के पीछे भाग रहे हैं जिससे हमें जो हमारा cost का costing का problem है university library में वो कम हो जाए ठीक है it is learned that the UGC is sized of the subject and sooner if not let us some policy will be formulated taking into context and application of ICT and the changing information environment ठीक है तो आज की वीडियो यही पर finish हो रही है next हम public library के बारे में पढ़ेंगे और प्लीज चैनल को like share subscribe करो और हमें support करो thank you so much